नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with P N Lodha. मित्रों, रीट मेंस एग्जाम दो हज़ार तेईस का राजस्थान का संपूर्ण इतिहास जो गोल्डन टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है उसका पेपर नंबर बारह आज हम हल करने वाले हैं। देखिएगा, पच्चीस वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखने को मिलेंगे। और एक खास बात इस वीडियो में ये है कि जो ये नया साल लगा है दो हज़ार तेईस, इसके पर ऐप जो है study with P N Lodha, उसमें सभी कोर्स है साथियों। तीन कोर्स है, एक तो पी डी एफ वाला है, एक राजस्थान अध्ययन वाला है और एक रीट मेंस का लिए जो संपूर्ण सब्जेक्ट की जो टेस्ट सीरीज है एक सौ उनचास की। इन तीनों कोर्स पर बीस प्रतिशत की छूट दी जा रही है। अब वो किस प्रकार से आप बीस प्रतिशत की छूट लोगे तो वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को। पहला प्रश्न देखेंगे। देखिएगा प्रश्न संख्या एक क्या है आपके, आज़ादी के समय राजस्थान के, देखिएगा आज़ादी के समय राजस्थान के तीन राजस्थान में तीन ठिकाने थे। अब उनमें से यहाँ पर देखो ऑप्शन तो कितने चार हैं। अब आपको ये देखना है कि तीन ठिकानों में कौन सा सम्मिलित नहीं था। तो अगर हम आंसर देखें तो तीन ठिकाने थे, एक तो लावा था, कुशलगढ़ भी था और नीमराणा भी था, लेकिन मेरवाड़ा साथियों ये कोई ठिकाना नहीं था आज़ादी के समय। विकल्प कौन सा सही रहेगा फिर आपके प्रश्न संख्या एक में, जो तीसरा विकल्प है ये पहले प्रश्न का सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या दो की ओर बढ़ते हैं तो दूसरा प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर दो क्या है, जयपुर के राजा स्वयं को किसके दीवान मानते थे? शिव जी के, गोविंद देव जी के, जमवाई माता के और शिला माता के। तो प्रश्न को समझने की कोशिश करना। प्रश्न ये पूछ रहा है कि जो जयपुर के राजा, जयपुर का कोई भी शासक हो, जयपुर के राजा स्वयं को किसके दीवान मानते थे? यहाँ पर अगर आप जमवाई माता पे जा रहे हो तो आपका आंसर गलत है, क्योंकि प्रश्न पूछ रहा है किसके दीवान मानते थे, तो जयपुर के राजा स्वयं को किसके दीवान मानते थे साथियों? गोविंद देव जी के दीवान मानते थे स्वयं को। अगर हम गोविंद देव जी की बात करें तो इनके मंदिर का निर्माण सवाई जयसिंह ने साथियों गोविंद देव जी के मंदिर का निर्माण करवाया था। और जयपुर के शासक जो है स्वयं को किसके दीवान मानते थे? गोविंद देव जी के दीवान मानते थे। सेकंड विकल्प दूसरे प्रश्न में सही है। अब मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपको कोई भी कोर्स लेना है और उस पर बीस प्रतिशत की जो छूट प्रथम सौ विद्यार्थियों के लिए है, ठीक है, चौबीस घंटे के लिए ये ऑफर उपलब्ध है साथियों। चौबीस घंटे के अंदर जो प्रथम सौ विद्यार्थी है उनको सभी कोर्स पर बीस प्रतिशत की छूट उपलब्ध होगी। तो चलिए मैं बता देता हूं कि किस प्रकार से आप बीस प्रतिशत की छूट के लिए जो कूपन उपलब्ध कराया गया है उसको यूज़ करोगे साथियों। देखिएगा जब आप ऐप ओपन करते हो तो इस प्रकार आपके सामने ये ए, खुलते हैं। एक तो होम है, स्टोर है, चैट और प्रोफाइल है। तो इसमें स्टोर पर तीनों कोर्स उपलब्ध है। जैसे मान लीजिए आपने दो कोर्स परचेस कर रखे हैं तो उन पे तो स्टार्ट लर्निंग ऐसा लिखा होता है। जैसे ये राजस्थान अध्ययन का है, वन फोर्टी नाइन वाला है, मतलब जो भी कोर्स आपने परचेज नहीं कर रखा है तो आपके सामने वो कोर्स आ जाएगा। अब वहाँ पर देख, जैसे आपने पीडीएफ वाला कोर्स नहीं ले रखा है, अब पीडीएफ वाले कोर्स की कितनी रेट है, सेवेंटी फाइव रुपीज़। इस पर देखो कूपन लिखा हुआ है, तो इस पर जो भी कोर्स है, चाहे राजस्थान अध्ययन का है उस पर भी कूपन लिखा होगा सिर्फ चौबीस घंटे के लिए, और जो रीट मेंस का वन फोर्टी नाइन वाला कोर्स है उस पर भी कूपन लिखा होगा। तो आप इसको बाय now करते हो तो इसको मान लीजिए कि आपने आपको बीस प्रतिशत की छूट लेना है, तो आप किस पर क्लिक करोगे, बाय now पर क्लिक करोगे। जैसे ही बाय now पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का, जैसे ये जैसे ये पीडीएफ वाला कोर्स है तो इस प्रकार ओवरव्यू कंटेंट आ जाएगा। नीचे आप आते हो तो यहाँ पर देखिएगा सेवेंटी फाइव रेट है, लेकिन उसी के नीचे ये अवेलेबल ऑफर में दो हज़ार तेईस दो हज़ार तेईस बीस प्रतिशत ऑफ अप टू रुपये तीस, मतलब कूपन कोड है दो हज़ार तेईस दो हज़ार तेईस। इस पर आप क्लिक करते हो, ठीक है, इस पर आप टच करते हो तो यहाँ पर अभी तो कितनी रेट दे रखी है, सेवेंटी फाइव रुपीज़ का कोर्स है, डेढ़ दो रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लगते हैं इंटरनेट के। तो अभी तो यहाँ सेवेंटी सिक्स रेट है, लेकिन जैसे ही आप इस कूपन पर क्लिक करते हो, ठीक है ना, अभी इस पर क्लिक करते ही आपके यहाँ पर साथियों ये जो कूपन है इस पर राइट का निशान आ जाता है, मतलब कूपन लागू हो चुका है। और यहाँ सेवन सिक्स सेवेंटी सिक्स की जगह कितनी रेट आ चुकी है, sixty one point fifty eight. और इसको आप बाय now कर लोगे तो ये कूपन लागू हो चुका है और सेवेंटी फाइव की जगह सेवेंटी सिक्स की जगह sixty one, one forty nine की जगह वन ट्वेंटी और नाइन्टी नाइन की जगह लगभग अस्सी रुपये की अस्सी रुपये का पेमेंट करना होगा। तो मतलब ये तीनों में इसी प्रकार से ये प्रोसेस रहने वाली है। और प्रथम जो सौ विद्यार्थी है साथियों, ये प्रथम सौ विद्यार्थियों के लिए ही ये ऑफर उपलब्ध है, तो जल्दी कीजिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि आप सोच भी रहे हो, आपको लेना भी हो और आपसे पहले ही सौ विद्यार्थी पूरे हो जाए, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं टेस्ट का। देखिएगा प्रश्न नंबर तीन को, तीसरा प्रश्न देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस पालतू पशु से परिचित नहीं थे? गाय से, बैल से, भैंस से और घोड़े से। तो देखो सिंधु घाटी सभ्यता की बात करें तो यहाँ के जो लोग हैं साथियों, गाय से भी परिचित थे, बैल से भी परिचित थे और भैंस से भी परिचित थे, लेकिन ये जो पालतू पशु है घोड़ा, ठीक है ना, इससे ये परिचित नहीं थे साथियों। तो विकल्प नंबर चार आपके तीसरे प्रश्न का सही आंसर होगा। प्रश्न संख्या चार की ओर बढ़ेंगे मित्रों। चौथा प्रश्न देखते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर चार को, जैसलमेर का अर्धशाखा किस शासक के समय हुआ? मूलराज के समय, लूणकरण के समय, त्रिलोकसी के समय और रतन सिंह के समय। तो प्रश्न नंबर चार का सही उत्तर बताइए। जैसलमेर का जो अर्धशाखा हुआ था ये जिस शासक के समय हुआ था उस शासक का नाम आपको चौथे प्रश्न में बताना है। आंसर देख लेते हैं प्रश्न नंबर चार का। अर्धशाखा का मतलब क्या होता है?
देखो जौहर जौहर प्लस केसरिया दोनों मिलकर के किसका निर्माण करते हैं? साका का निर्माण करते हैं साथियों। तो अगर सिर्फ जौहर ही जौहर हो या सिर्फ केसरिया ही केसरिया हो, जौहर हो लेकिन केसरिया नहीं हो, केसरिया हो लेकिन जौहर नहीं हो, तो फिर ऐसी सिचुएशन को क्या कहा जाता है? अर्धशाखा कहा जाता है। और जैसलमेर का जो अर्धशाखा हुआ था वो जिस शासक के समय हुआ था उस शासक का नाम क्या है? लूणकरण। साथियों यहाँ का शासक था लूणकरण, इनके समय ही जैसलमेर में अर्धशाखा हुआ था। सेकंड विकल्प चौथे प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न संख्या पांच की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर पांच को देख लेते हैं। प्रश्न नंबर पांच में क्या है? निम्न में से असंगत है। असंगत का चयन आपको प्रश्न पांच में करना है। तो पहला विकल्प है अहदी राजा की सेना, जमीता सामंतों की सेना, दस्ती हल्की तोपें और रह कला भारी तोपें। तो इनमें से जो आपको असंगत मतलब गलत लग रहा है उसका चयन करना है। देखो पुराने समय में जो राजा की सेना हुआ करती थी इसको किस नाम से जाना जाता था? अहदी के नाम से जाना जाता था साथियों, ठीक है। जो जमीता है ये सामंतों की सेना जो होती थी इसको जमीता कहते थे, राजा की सेना को अहदी कहते थे। जो दस्ती है हल्की तोपें जो होती थी साथियों इसको दस्ती कहते थे। लेकिन रह कला भारी तोपों को रह कला नहीं कहा जाता था, बल्कि रह कला किसको कहा जाता था? जो पहिए वाली गाड़ी पर जो हल्की तोपें लगी होती थी वो तो रह कला, पहिए वाली गाड़ी पर लगी है हल्की तोपें वो तो रह कला, और हल्की तोपें दस्ती। और भारी तोपों को क्या कहा जाता था साथियों? जिंसी कहा जाता था, न कि रह कला, ठीक है। विकल्प कौन सा सही हुआ फिर आपके प्रश्न नंबर पाँच में? जो चौथा विकल्प है ये पांचवें प्रश्न का सही आंसर होगा। छठे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे साथियों। प्रश्न नंबर छह क्या है? इनमें से असंगत है। पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय जोधपुर में, पोथीखाना जयपुर में, सरस्वती भंडार उदयपुर में और रूपायन संस्थान अजमेर में। तो इनमें से जो आपको असंगत लग रहा है उसका चयन प्रश्न नंबर पाँच में करना है। कौन सा असंगत है प्रश्न नंबर पाँच में? आंसर देखे साथियों तो देखो पोथीखाना कहाँ पर स्थित है? जयपुर में ही है। सरस्वती भंडार कहाँ स्थित है? उदयपुर में है। पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय कहाँ है? जोधपुर में है। रूपायन संस्थान अजमेर में न होकर रूपायन संस्थान कहाँ पर स्थित है? बोरुंदा नामक स्थान है, किस जिले में? जोधपुर जिले में। यहाँ पर रूपायन संस्थान स्थित है। तो छठे प्रश्न का कौन सा विकल्प, पांचवा प्रश्न डबल बार है क्या? ये पांचवा प्रश्न यहाँ भी आया था, ठीक है, पांचवा प्रश्न डबल बार आया है। तो देखिए डबल से ये जो पांचवा प्रश्न है इसका सही आंसर रहेगा विकल्प नंबर चार। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छह की ओर बढ़ेंगे साथियों। छठा प्रश्न देख लेते हैं, क्या पूछा जा रहा है छठे प्रश्न में। मेवाड़ के किस शासक ने सर्वप्रथम राणा उपाधि का प्रयोग किया था? रतन सिंह ने, कुंभा ने, सांगा ने और हम्मीर ने। तो इनमें से मेवाड़ के जिस जो शासक जिसने सबसे पहले राणा उपाधि का प्रयोग किया था उस शासक का नाम आपको प्रश्न संख्या छह में बताना है मित्रों। छठे प्रश्न का सही उत्तर बताइए, कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। देखो आपने सुना होगा मेवाड़ का जो गुहिल वंश है, ठीक है ना, गुहिल सिसोदिया सुना होगा आपने। तो इसमें पहले रावल का प्रयोग किया जाता था, ठीक है ना। रावल शाखा का अंतिम शासक कौन था? रतन सिंह था। और जो राणा उपाधि का प्रयोग करने वाला प्रथम शासक था भाई अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण करके रतन सिंह को हरा दिया था साथियों। अब इन्होंने यहाँ पे शासन किया अलाउद्दीन खिलजी ने, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी तो यहाँ पर नहीं था, तो वह उसके बेटे को वो चित्तौड़ का राज सौंप कर चला गया था। तब हम्मीर ने उनको हरा करके और हम्मीर ने साथियों वापिस से चित्तौड़ पर अपना आधिपत्य स्थापित किया था। और इसने ही सबसे पहले रावल की जगह किसका प्रयोग किया था? राणा उपाधि का प्रयोग किया था। किसने? हम्मीर ने, राणा हम्मीर, ठीक है। विकल्प चार आपके छठे प्रश्न का सही आंसर है। प्रश्न संख्या सात की ओर बढ़ते हैं। सातवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर सात में क्या पूछा जा रहा है, तो चलिए सातवां प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर सात में क्या है आपके साथियों? सातवां प्रश्न है, इनमें से असंगत है। हम्मीर महाकाव्य नयनचंद सूरी, हम्मीर बंधन चंद्रशेखर, हम्मीर हट चंद्रशेखर और हमीरायण भांडव व्यास। तो इनमें से जो आपको असंगत लगता है उसका चयन आपको प्रश्न संख्या सात में करना है। मित्रों सातवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर असंगत का मतलब भी किसका लेखन किसने नहीं किया है, ठीक है। तो हम्मीर बंधन का जो लेखन है ये चंद्रशेखर के द्वारा नहीं किया गया है। हम्मीर बंधन का लेखन अमृत कैलाश के द्वारा किया गया है। बाकी यहाँ पर सारे ही संगत है, कौन से विकल्प को छोड़कर? दूसरे विकल्प को छोड़कर। तो सेकंड विकल्प सातवें प्रश्न का आंसर होगा। देखो हम्मीर हट का लेखन चंद्रशेखर ने किया, हमीरायण का लेखन भांडव व्यास ने किया और हम्मीर महाकाव्य का लेखन नयन चंद्र सूरी ने किया था साथियों। तो सेकंड विकल्प आपके प्रश्न नंबर सात में सही आंसर है। प्रश्न नंबर आठ की ओर बढ़ते हैं। देखिए ऐप को अगर डाउनलोड नहीं कर रखा है तो डाउनलोड का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप ऐप को डाउनलोड करके जो छूट दी जा रही है प्रथम सौ विद्यार्थियों को चौबीस घंटे के लिए साथियों, आप उस छूट को बिल्कुल उपयोग आप उसका कर सकते हो। देखो प्रश्न नंबर आठ है, पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में आमेर के जगन्नाथ कछवाहा द्वारा मेवाड़ पर आक्रमण किया गया। इस समय प्रताप ने आमेर के कौन से क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था? टोंक, रामगढ़, मालपुरा और बगरू। पंद्रह सौ पिचासी पंद्रह सौ पिचासी में मेवाड़ के शासक कौन थे? महाराणा प्रताप। पंद्रह सौ बहत्तर से संतानवे तक रहा था महाराणा प्रताप का शासनकाल। जब पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में आमेर, आमेर मतलब जयपुर, ठीक है, यहाँ के शासक थे जगन्नाथ कछवाहा। इसने किस पर आक्रमण किया? मेवाड़ पर। अब साथियों मेवाड़ पर आक्रमण तो जगन्नाथ कछवाहा ने किया, लेकिन हारा भी कौन? जगन्नाथ कछवाहा ही हारा। महाराणा प्रताप ने साथियों आमेर का क्षेत्र था कौन सा? मालपुरा। मालपुरा पर अधिकार कर लिया भाई। और मालपुरा पर अधिकार करने के बाद में तीसरा विकल्प सही है आपके आठवें प्रश्न में। महाराणा प्रताप ने क्या किया साथियों? मालपुरा में नीलकंठ महादेव मंदिर की स्थापना की और झालरा तालाब का निर्माण भी इन्होंने मालपुरा में करवाया था। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, इसी समय पंद्रह सौ पिचासी में जब इन, इन्होंने जगन्नाथ कछवाहा को हरा दिया था। तो इसी समय महाराणा प्रताप ने चावंड को भी अपनी नई राजधानी घोषित की थी। ठीक है, तो यहाँ आपके प्रश्न आठ में कौन सा सही है? थर्ड विकल्प सही रहेगा। नौवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या नौ क्या है? खेराड़ी बोली किस क्षेत्र में प्रचलित है? टोंक भीलवाड़ा में, जयपुर दौसा में, सीकर झुंझुनू में और बीकानेर पाली में। तो इनमें से जहां पर खेराड़ी बोली जिस क्षेत्र में प्रचलित है उस क्षेत्र का नाम आपको प्रश्न संख्या नौ में बताना है। आंसर देख लेते हैं प्रश्न नंबर नौ का। साथियों नौवें प्रश्न का जो सही आंसर है वो रहेगा विकल्प नंबर एक, टोंक भीलवाड़ा में ही खेराड़ी बोली प्रचलित है। प्रथम विकल्प नौवें प्रश्न का सही आंसर है। देखो प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का है और प्रश्न को गलत करते हो तो एक बटा तीन नंबर जो है ये आपके कम किए जाएंगे मित्रों। प्रश्न नंबर दस की ओर बढ़ते हैं। दसवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर दस में क्या है? इनमें से कौन सा कुंभा की उपाधियों से संबंधित बेमेल है? राजगुरु, राजनीतिक सिद्धांतों में दक्षता के कारण इनको राजगुरु राजगुरु कहा जाता था। हालगुरु, पहाड़ी दुर्गों का स्वामी होने के कारण इनको हालगुरु कहा जाता था। राणा रासो, ग्रंथों का ज्ञाता होने के कारण इनको राणा रासो कहा जाता था। और अभिनव भरताचार्य, संगीत के क्षेत्र में कुंभा के विपुल ज्ञान के कारण इनको अभिनव भरताचार्य कहा जाता था। तो इनमें से जो कुंभा की उपाधियां थी ये, तो आपको क्या लगता है कौन सा विकल्प ऐसा है जिसमें उपाधियों से संबंधित कथन असत्य है साथियों, बेमेल है? दसवें प्रश्न का आंसर देखें तो देखो तीसरा विकल्प सी वाला विकल्प आपका आंसर रहेगा। क्यों? क्योंकि राणा रासो ग्रंथों का ज्ञाता होने के कारण नहीं कहा जाता था, बल्कि राणा रासो इनको ए, किस लिए कहा जाता था साथियों? राणा रासो इनको इसलिए कहा जाता था क्योंकि ये विद्वानों का आश्रयदाता था। किसका? विद्वानों का आश्रयदाता था, इसी वजह से इसको राणा रासो कहा जाता था। राजगुरु क्यों कहा जाता था? क्योंकि राजनीतिक सिद्धांतों में दक्ष था। हालगुरु क्यों कहा जाता था? पहाड़ी दुर्गों का स्वामी होने के कारण। और अभिनव भरताचार्य क्यों कहा जाता था? क्योंकि संगीत के क्षेत्र में कुंभा का विपुल ज्ञान था साथियों। और राणा रासो क्यों कहा जाता था? क्योंकि विद्वानों का क्या था? आश्रयदाता। तो सी वाला मतलब तीसरा विकल्प आपके प्रश्न नंबर दस का सही उत्तर है। ग्यारहवें प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर ग्यारह में क्या है आपके? रायसिंह नगर में प्रजा परिषद के जुलूस पर पुलिस द्वारा फायरिंग में किस व्यक्ति की मृत्यु हो गई थी? चुन्नीलाल की, पंचम सिंह की, बीरबल की और छत्तर सिंह की। तो देखो प्रजा परिषद का जुलूस निकाला जा रहा था तब पुलिस ने फायरिंग की थी साथियों रायसिंह नगर में, ठीक है। उस समय एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई थी और उस व्यक्ति का नाम क्या था? बीरबल। बीरबल नामक एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई थी और इसी वजह से बीरबल दिवस भी मनाया गया था सत्रह जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को। कहाँ पर? बीकानेर में। क्या मनाया गया था? बीरबल दिवस। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हो आप, ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं एग्जाम के लिए। तो देखो यहाँ पर फिर आपके कौन सा विकल्प सही रहेगा? विकल्प नंबर तीन। डायरेक्टली प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि बीरबल दिवस कब मनाया गया था? तो सत्रह जुलाई उन्नीस सौ छियालीस को मनाया गया था साथियों। प्रश्न बारह की ओर बढ़ेंगे, बारहवां प्रश्न देख लेते हैं। देखो बारहवें प्रश्न को, मुगल सम्राट जहांगीर ने मारवाड़ के किस शासक को दल दमन की उपाधि प्रदान की थी? मोटा राजा उदय सिंह को, महाराणा गज सिंह को, जसवंत सिंह प्रथम को और अजीत सिंह को। तो इनमें से जिस मारवाड़ के शासक को जहांगीर ने किसकी उपाधि प्रदान की थी? दल दमन की उपाधि प्रदान की थी, उस शासक का नाम आपको प्रश्न संख्या बारह में बताना है मित्रों। बारहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिए, मुगल सम्राट जहांगीर ने मारवाड़ के जिस शासक को दल दमन की उपाधि दी थी उस शासक का नाम है महाराणा गज सिंह। किसको दी गई थी? महाराणा गज सिंह को। क्या किस कौन सी उपाधि दी थी? दल दमन की। किसने दी थी? जहांगीर ने दी थी साथियों। सेकंड विकल्प बारहवें प्रश्न का आंसर होगा। प्रश्न संख्या तेरह की ओर बढ़ते हैं। तेरहवां प्रश्न देख लेते हैं। डूंगरपुर के रास्तापाल की निवासी जिन्होंने पाठशाला के शिक्षक नानाभाई खाट और सेंगाभाई को अंग्रेजों से बचाने के लिए अपनी शहादत दी थी, उनका नाम क्या था? कालीबाई, जानकीबाई, बालाबाई और लूटरबाई। तो देखो, आपने नाम सुना होगा कालीबाई का। कालीबाई जो डूंगरपुर के रास्तापाल की रहने वाली थी साथियों, जब इनके शिक्षक थे नानाभाई खाट और सेंगाभाई, इनको अंग्रेज जब इनको पकड़ने आए थे, पकड़ने क्या मारने आए थे आप यूँ समझ सकते हो, तो कालीबाई ने इनको बचाने के लिए साथियों अपने प्राणों के बलिदान दे दिया था। क्या नाम था उनका? कालीबाई। विकल्प नंबर एक आपके प्रश्न नंबर तेरह का सही आंसर है। प्रश्न नंबर चौदह की ओर बढ़ेंगे। चौदहवां प्रश्न क्या है आपके? खुसरो के विद्रोह के दौरान जहांगीर ने किस शासक को आगरा की जिम्मेदारी सौंपी थी? कर्ण सिंह को, राय सिंह को, कल्याणमल को और अनूप सिंह को। तो देखो, राजस्थान का वह शासक जिसको आगरा की जिम्मेदारी सौंप दी गई थी साथियों, जब खुसरो ने विद्रोह किया था, किसने सौंपी थी? जहांगीर ने। तो साथियों उस शासक का नाम आपको प्रश्न नंबर चौदह में बताना है। चौदहवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। देखिए, चौदहवें प्रश्न का जो सही आंसर है वो विकल्प नंबर दो रहेगा। राय सिंह को ही जहांगीर ने खुसरो ने जब विद्रोह किया था तो आगरा की जिम्मेदारी सौंपी थी मित्रों। विकल्प नंबर दो आपके प्रश्न नंबर चौदह का सही आंसर है। पंद्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह, इनमें से कौन सा युग्म असुमेलित है? Arjun Lal Sethi Vellore jail, Kesari Singh Barhat Hazaribagh jail, Vijay Singh Pathik Todgarh jail, Zorawar Singh Barhat Bareilly jail. तो इनमें से जो युग्म आपको असुमेलित लगता है उसका चयन प्रश्न संख्या पंद्रह में करना है। साथियों अगर हम बात करें तो अर्जुन लाल सेठी को वेलूर जेल में भेजा गया था, केसरी सिंह बारहट को हजारीबाग जेल में भेजा गया था और विजय सिंह पथिक को टोडगढ़ जेल में भेजा गया था। लेकिन जोरावर सिंह बारहट बरेली जेल क्या, इनको तो कभी कोई पकड़ ही नहीं सका था कि इनको, जोरावर सिंह बारहट को। इसलिए फोर्थ विकल्प आपके प्रश्न नंबर पंद्रह का सही आंसर है। जोरावर सिंह बारहट की बात करें तो अपने जीवन काल में कभी ये पकड़े ही नहीं जा सके साथियों। कौन? जोरावर सिंह बारहट। तो फिर बरेली जेल कैसे आएगा यहाँ पर? इसी वजह से प्रश्न संख्या पंद्रह में आपके जो चौथा विकल्प है यही आपका सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर सोलह की ओर बढ़ेंगे साथियों। सोलहवां प्रश्न क्या है?
प्राचीन काल में बीकानेर को किस नाम से जाना जाता था? ढूंढाड़ के नाम से, हाड़ौती के नाम से, जांगल प्रदेश के नाम से और मत्स्य प्रदेश के नाम से। तो भाई अगर हम बात करें तो मत्स्य प्रदेश, मत्स्य प्रदेश तो इधर पूर्व में था, हाड़ौती आपके इधर थी, अब ढूंढाड़ भी आपके इधर था और जो जांगल प्रदेश है बीकानेर, बिल्कुल प्राचीन काल में बीकानेर को किस नाम से जाना जाता था? जांगल प्रदेश के नाम से जाना जाता था साथियों। थर्ड विकल्प सोलहवें प्रश्न का आंसर होगा। प्रश्न नंबर सत्रह की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा सत्रहवें प्रश्न को, प्रश्न नंबर सत्रह क्या है? आश्रित पार्थक्य नीति के तहत अंग्रेजों से सबसे अंत में संधि करने वाली राजस्थान की रियासत थी अलवर, जैसलमेर, सिरोही और जोधपुर। देखो आश्रित पार्थक्य नीति क्या थी? इस नीति के तहत जो शासक होते थे उन शासकों को अंग्रेज सैनिक सुविधा प्रदान करते थे। जो जो मराठा थे, पिंडारी थे, ये जब राजस्थान के जो राजा थे उन पर आक्रमण करते थे साथियों, तो अंग्रेज इनको इस नीति के तहत सुरक्षा प्रदान करते थे और बदले में बिल्कुल ए, कुछ चीज़ें तो लेंगे ही लेंगे। तो यही नीति थी और इसी नीति के तहत धीरे धीरे अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बनाया था साथियों। तो कौन सी रियासत थी सबसे अंत में आश्रित पार्थक्य की नीति के तहत अंग्रेजों से संधि करने वाली? सिरोही रियासत थी राजस्थान की। थर्ड विकल्प आपके प्रश्न नंबर सत्रह का सही आंसर है। प्रश्न नंबर अट्ठारह की ओर बढ़ेंगे मित्रों, अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं। देखिएगा प्रश्न नंबर अट्ठारह को, पृथ्वीराज तृतीय ने मथुरा, अलवर और भरतपुर में किस जनजाति के विद्रोह को दबाया था? भंडानक जनजाति, भील जनजाति, मीणा जनजाति और डामोर जनजाति। तो देखो पृथ्वीराज तृतीय, ये वही है पृथ्वीराज चौहान, नाम सुन रखा होगा आपने अच्छी तरह से, जो चौहान राजवंश से संबंधित है पृथ्वीराज तृतीय। इन्होंने साथियों मथुरा, अलवर और भरतपुर में जिस जनजाति के विद्रोह को दबाया था वो जनजाति थी भंडानक जनजाति। कौन सी जनजाति थी? भंडानक जनजाति। ग्यारह सौ इक्यानवे, ग्यारह सौ बानवे तराइन का प्रथम युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध सुना होगा ना नाम आपने। ये वही पृथ्वीराज चौहान थे जिन्होंने भंडानक जनजाति के विद्रोह को कहाँ? मथुरा, अलवर और भरतपुर में दबाया था साथियों। प्रथम विकल्प आपके प्रश्न नंबर अट्ठारह का सही आंसर है साथियों। प्रश्न संख्या उन्नीस की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए उन्नीसवां प्रश्न देख लेंगे। प्रश्न नंबर उन्नीस में क्या है आपके? जैसलमेर में विंडम पुस्तकालय का निर्माण किस शासक ने करवाया था? मूलराज द्वितीय ने, जवाहर सिंह ने, देवराज ने और राव जैसल ने। तो इनमें से जैसलमेर में विंडम विंडम पुस्तकालय का निर्माण जिस शासक के द्वारा करवाया गया था उस शासक का नाम प्रश्न संख्या उन्नीस में बताना है। कौन सा विकल्प आपके प्रश्न उन्नीसवें में सही रहेगा? देखो जैसलमेर में विंडम पुस्तकालय का निर्माण जिस शासक के द्वारा करवाया गया था उस शासक का नाम है जवाहर सिंह। जवाहर सिंह को साथियों आधुनिक जैसलमेर का निर्माता भी कहा जाता है। किसको? जवाहर सिंह को क्या कहा जाता है? आधुनिक जैसलमेर का निर्माता भी कहा जाता है। और इसके द्वारा ही जैसलमेर में विंडम पुस्तकालय का निर्माण करवाया गया था। किसके द्वारा? जवाहर सिंह के द्वारा। तो सेकंड विकल्प आपके उन्नीसवें प्रश्न का सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर बीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। बीसवां प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर बीस में क्या है?
किस चौहान शासक ने नाडोल में आशापुरा माता का मंदिर बनवाया था? अल्हन ने, लक्ष्मण राज ने, वाकपति राज ने और कीर्तिपाल ने। तो जिस चौहान शासक के द्वारा नाडोल में आशापुरा माता का मंदिर जो है इसका निर्माण करवाया गया, उस चौहान शासक का नाम आपको प्रश्न बीस में देखना है। आंसर देखें प्रश्न नंबर बीस में कौन सा विकल्प सही रहेगा, तो आपके बीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर है वो विकल्प नंबर दो रहेगा साथियों। लक्ष्मण राज के द्वारा ही आशापुरा माता का मंदिर बनवाया गया था नाडोल में। किसके द्वारा? लक्ष्मण राज के द्वारा। तो सेकंड विकल्प आपके बीसवें प्रश्न का सही उत्तर है। इक्कीस की ओर बढ़ेंगे साथियों। इक्कीसवें प्रश्न में क्या है आपके, अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में मांगरोल का युद्ध किनके मध्य लड़ा गया? किशोर सिंह व जालिम सिंह के मध्य, उम्मेद सिंह व जालिम सिंह के मध्य, जालिम सिंह व अंग्रेज सेना के मध्य और समर सिंह व माधो सिंह के मध्य। इक्कीसवें प्रश्न का सही उत्तर बताइए साथियों, इक्कीस में कौन सा विकल्प सही रहेगा? देखो ये जो अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में मांगरोल का युद्ध हुआ था ये किशोर सिंह और जालिम सिंह के मध्य लड़ा गया था। किशोर सिंह उस समय कोटा का शासक था और जो झाला जालिम सिंह थे ये वहाँ के प्रशासनिक सेनापति थे साथियों। तो जो किशोर सिंह और झाला जालिम सिंह थे इन दोनों के मध्य प्रशासनिक अधिकार को लेकर ही ये जो युद्ध है लड़ा गया था। कौन सा? मांगरोल का युद्ध। कब लड़ा गया था? अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में। विकल्प एक आपके इक्कीस का सही आंसर है। बाईस की ओर बढ़ेंगे। बाईसवां प्रश्न क्या है देख लेते हैं। किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनवाया? पृथ्वीराज प्रथम ने, अजयराज ने, पृथ्वीराज तृतीय ने और विग्रहराज ने। तो भाई देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो प्रश्न का आंसर निकाल सकते हो। अजमेर को सबसे पहले राजधानी कौन बनाएगा जो अजमेर नगर बसाएगा? अजमेर नगर किसने बसाया था साथियों? तो अजमेर नगर बसाया था अजय राज ने। और अजय राज ने अजमेर नगर को बसा करके ही सबसे पहले अजमेर को अपनी राजधानी भी बनाया था। तो सेकंड विकल्प जो है आपके प्रश्न संख्या बाईस का सही आंसर है मित्रों। प्रश्न नंबर तेईस की ओर बढ़ते हैं। देखिएगा तेईसवें प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है देख लेते हैं। तेईस है आपके, निम्न में से कायम खानी राजवंश से संबंधित है नागौर जिला, टोंक जिला, झुंझुनू जिला और जालोर जिला। तो इनमें से जो जिला कायम खानी राजवंश से संबंधित है उस जिले का चयन आपको तेईस में करना है। साथियों तेईसवें प्रश्न का आंसर देख लेते हैं। तेईस में जो सही उत्तर है वो रहेगा विकल्प नंबर थर्ड। निम्न में से कायम खानी राजवंश से संबंधित कौन सा जिला है? झुंझुनू जिला है, क्योंकि झुंझुनू जिले में ही कायम खानी राजवंश की स्थापना मुहम्मद खान ने चौदह सौ पचास ईस्वी में की थी, चौहानों को पराजित करके। कब? चौदह सौ पचास ईस्वी में। कहाँ? झुंझुनू में। किसने की थी? तो मुहम्मद खान ने की थी। ठीक है, विकल्प तीन आपके प्रश्न नंबर तेईस का सही आंसर है साथियों। सेकंड लास्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अच्छा लगे वीडियो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा, ईमानदारी से कमेंट करिएगा कितने प्रश्नों को आपने सही किया है। देखिएगा प्रश्न नंबर चौबीस है, बीटू सूजा की पुस्तक राव जैतसी छंद से किस युद्ध की जानकारी मिलती है? ढोसी का युद्ध, कठोली का युद्ध, राती घाटी का युद्ध और दिवेर का युद्ध। तो चौबीस सेकंड लास्ट प्रश्न में उत्तर बताइए साथियों, चौबीसवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? देखो बीटू सूजा की पुस्तक है जिसका नाम क्या है? राव जैतसी छंद। इससे जिस युद्ध की जानकारी मिलती है वो युद्ध है आपके राती घाटी का युद्ध। कौन सा युद्ध है? राती घाटी का युद्ध। और राती घाटी के युद्ध की अगर हम बात करें तो भटनेर के अधिकार को लेकर के ये राती घाटी का युद्ध लड़ा गया था जैतसी और कामरान के बीच में, जिसमें किसकी विजय हुई थी साथियों? राव जैतसी की इसमें विजय हुई थी। तो विकल्प आपके कौन सा सही रहेगा चौबीस में जो थर्ड विकल्प है ये आपका सही आंसर है। अंतिम और पच्चीसवां प्रश्न देख लेते हैं। अंतिम और पच्चीसवां प्रश्न क्या है? देखिए बहुत सारे जो विद्यार्थी है उन्होंने कहा था कि सर कुछ नव वर्ष के उपलक्ष्य में कुछ छूट दीजिए, तो बीस परसेंट की मैंने छूट दे भी दी है और प्रथम सौ विद्यार्थियों के लिए ही ये छूट रहेगी, मैंने पहले ही बोल दिया है। तो निश्चित रूप से जो भी कोर्स को ज्वाइन करना चाहता है वो आज कोर्स को ज्वाइन कर सकता है और मैंने बता भी दिया है वीडियो में कि किस प्रकार से आपको कोर्स को ज्वाइन करना है ताकि आपको बीस प्रतिशत की छूट मिल सके। देखो अंतिम और पच्चीसवां प्रश्न है, राजपूताना देसी राज परिषद की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में कहाँ की गई? अजमेर में, जयपुर में, उदयपुर में और कोटा में। तो अंतिम और पच्चीसवें प्रश्न का उत्तर बताइए साथियों, कौन सा विकल्प आपके प्रश्न नंबर पच्चीस में सही आंसर है? देखिए राजपूताना देसी राज परिषद, इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ अट्ठाईस में की गई थी। और कहाँ पर की गई थी साथियों? अजमेर जिले में की गई थी। विकल्प एक आपके पच्चीसवें प्रश्न का सही आंसर है। तो ये पेपर नंबर जो आपके बारह है, जो आपके राजस्थान का इतिहास गोल्डन टेस्ट सीरीज चला रखी है, बारहवां पेपर आपके कंप्लीट हो चुका है। और पहले ही बता दिया है कि पाँच जनवरी के बाद में आपके मैराथन टेस्ट ऐप पर आयोजित करवाए जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐप डाउनलोड का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दे रखा है, वहां से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो या प्ले स्टोर पर जाकर भी आप ऐप को डाउनलोड करके कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो साथियों। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी का वीडियो को पूरा देखने के लिए।